मैंने तीन official इवेंट की बात करी, चाहे वो स्क्रिम्स हो चाहे वो जो हो। बीजीआईएस का तुम्हारा द ग्राइंड हुआ, उसमें वो टॉप फोर में नहीं था। उसके बाद फाइनल हुआ, उसमें टॉप फोर में नहीं था। उसके बाद बीजीआईएस हुआ, उसमें वो नहीं था। BMOC चल रहा है, द ग्राइंड का वीक वन हो गया, नहीं था उसमें। वीक टू हो गया, नहीं था उसमें। फाइनल्स में नहीं हो रहा है उतना। तो मैं इसमें कुछ गलत तो नहीं बोल रहा हूं, मेरे हिसाब से मैं तो नहीं गलत बोल रहा हूं भाई। स्टैट्स है, आप चाहते हो कि जो प्लेयर इतना ज्यादा टाइम से डोमिनेट कर रहा है वो डोमिनेट करे, तो आप तो बोलोगे ना कि अभी उनका परफॉर्मेंस उतना बढ़िया नहीं आ रहा है। तो अगर आप ये कह रहे हो कि आप केवल ऑडियंस की बात सुन के उसके ऊपर रिएक्ट करोगे तो वो चीज तो गलत है ना। आप एक बार सोच लो, या तो आप एक बार स्ट्रीम देख लो, या तो एक बार आपके लिए कास्टिंग देख लो, ठीक है। आप कास्टिंग देख लो कि कास्टिंग में कास्टर एक्चुअली में बोल क्या रहा है। और मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कास्टर करे तो करे क्या, नहीं बोले परफॉर्मेंस, स्टैट्स, गेम प्ले, इन सारी चीजों के बारे में नहीं बात करेंगे तो हम किस चीज के बारे में बात करें? फिर सारे लोग बोलेंगे कि कास्टर्स को अरे ये तो बात ही नहीं करने आता। कैसे, क्या क्या करेंगे हम उसमें बताओ? नहीं, क्या करेंगे क्या अगर हम उस पर स्टैट्स की बातें नहीं करेंगे? हम द ग्राइंड के वीक टू में बात कर रहे थे स्टैट्स की, हम hector की बात कर रहे थे कि वो तीन दिन तक कितने मैचेस हो गए थे, जीरो फिनिशेस थे, हम स्टैट्स की बात कर रहे थे। हमने हाइड्रा की बात करी, उसमें दो प्लेयर्स थे जो केवल एक और शून्य फिनिशेस के साथ थे, वो स्टैट्स था। तो अगर हम ये सारी चीजें हर एक टीम के लिए बात कर रहे हैं तो वो गलत कहां से हो गया? अभी हमारा official इवेंट जस्ट एक हुआ है तो उसी की ही ना बात करेंगे। BGMI हमारा ज्यादा आए हुए टाइम नहीं हुआ, हमें अलाउड नहीं है पबजी मोबाइल और पबजी मोबाइल के बारे में बोलने की, तो हम उसका स्टैट्स काहे उसमें घुसाएंगे?